Hello दोस्तों, आज के वीडियो में January 2024 के Monthly Current Affairs को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में टोटल 200 क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। Who won men single title at Australian Open 2024? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में मेंस सिंगल टाइटल, ये टाइटल जीता है ऑप्शन बी जेनिक सीनर ने। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 ये एक टे-, अ, टेनिस टूर्नामेंट है। चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट खेले जाते हैं चार, अ, मतलब वन ईयर में, पूरे साल में। पहला खेला जाता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद, अ, फ्रेंच, उसके बाद, अ, क्या कहते हैं विम्बलडन, एंड लास्ट में खेला जाता है यूएस ओपन, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में मेन सिंगल टाइटल जीता है जेनिक सीनर, जो कि इटली से हैं, और इन्होंने हराया था डेनियल मेडवेडेव को, जो कि रसिया से बिलोंग करते हैं। वुमेन सिंगल टाइटल जीती है आर्याना सबालेंका, जो कि बेलारूस से हैं। इन्होंने हराई थी जेंग क्विनवेन को, जो कि चाइना से हैं। मेंस डबल का टाइटल जीता है रोहन बोपन्ना, इंडिया से हैं, इनको याद रखिएगा, and Matthew Ebden. Next question है, who has inaugurated Atal Setu, India's longest sea bridge? तो अटल सेतु जो कि इंडिया की लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है, इसका इनाग्रेशन किया गया था by prime minister Narendra Modi. Option B सही हो जाएगा। तो मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक ये इंडिया की लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है और इसको अटल सेतु नाम दिया गया है। और ये एक 6 लेन ट्रांस हार्बर ब्रिज है जिसकी टोटल लेंथ है 21.8 किलोमीटर और ये मुंबई को नवी मुंबई से कनेक्ट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host sixteenth edition of BRICS summit 2024? तो 2024 के ब्रिक्स समिट को होस्ट करने वाला है ऑप्शन सी रसिया। तो रसिया ने रिसेंटली चेयरमैनशिप ले ली है ब्रिक्स समिट 2024 का। तो रिसेंटली 5 न्यू नेशंस ब्रिक्स ग्रुप के नए मेंबर बने हैं। इनमें से कौन-कौन है? तो ईरान है, सऊदी अरबिया है, UAE, Egypt and Ethiopia. BRICS की बात करें तो इसका फॉर्मेशन हुआ था 2009 में, हेडक्वार्टर है शंघाई में। इसमें टोटल 10 मेंबर हो चुके हैं, पहले 5 थे और 5 नए बने। तो ब्रिक्स से Brazil, Russia, India, China and South Africa, और 5 नए मेंबर बने हैं Iran, Saudi Arab, UAE, Egypt and Ethiopia. Next question है, who has been appointed as chairman of sixteenth finance commission? तो सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के नए चेयरमैन बने हैं ऑप्शन बी अरविंद पनागरिया, और इसकी अपॉइंटमेंट की गई थी by president of India Draupadi Murmu. तो फाइनेंस कमीशन की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी by president of India under article 280। तो 280 के, अ, अंतर्गत इसकी फॉर्मेशन की गई थी फाइनेंस कमीशन की बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और ये फाइनेंशियल रिलेशन, अ, रिलेशंस को डिफाइन करता है between central government and state government. और पहला कमीशन ये इस्टेब्लिश किया गया था 1951 में।
Next question है, which state will establish world's first black tiger safari? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ओडिशा। तो ओडिशा के द्वारा दुनिया का पहला ब्लैक टाइगर सफारी को इस्टेब्लिश किया जाएगा और इसकी लोकेशन होगी near Simlipal tiger reserve, Mayurbhanj, Odisha में। इसकी अनाउंसमेंट की गई थी by Odisha CM Naveen Patnaik. Next question है, who has been awarded with Bharat Ratna award 2024? तो आंसर होगा option C both A and B, यानी कि L K Advani and Karpoori Thakur. तो कर्पूरी ठाकुर ये एलेवेंथ चीफ मिनिस्टर थे बिहार के, एंड एल के आडवाणी ये सेवन्थ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के, एंड ये को फाउंडर भी थे बीजेपी के, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के। भारत रत्न ये इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। इसकी स्थापना की गई थी 1954 में और पहली बार ये अवार्ड दी गई थी C Rajagopalachari and Sarvepalli Radhakrishnan and C V Raman को। तो तीन लोगों को दी गई थी पहली बार ये अवार्ड 1954 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the first Indian electrical vehicle company to get PLI nod? तो आंसर होगा ऑप्शन ए ओला इलेक्ट्रिक। तो Ola Electric became the first Indian electrical vehicle company to get PLI nod. PLI यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। इसको इंट्रोड्यूस किया गया था अंडर आत्मनिर्भर भारत अभियान, यानी कि सेल्फ रिलायंट इंडिया इनिशिएटिव, और ये इफेक्टिव हुआ था फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2021। और इसका एम है, यानी कि P L, P L I scheme का एम है to boost the manufacturing sector and to reduce imports. तो इंडिया में जो भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स हैं उसको बूस्ट करना ताकि हम बाहर के कंट्री से इंपोर्ट कम कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state hosted Khelo India Youth Games 2024? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 को होस्ट किया गया था तमिलनाडु स्टेट के द्वारा। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 इस साल इसका सिक्स्थ एडिशन था और ये तमिलनाडु के चार सिटी में हुआ था, चेन्नई, मदुरई, त्रिची एंड कोयम्बटूर। तो मेडल टेलिस की बात करें तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं महाराष्ट्र ने, सेकेंड नंबर पे तमिलनाडु, थर्ड में हरियाणा, फोर्थ में दिल्ली एंड फिफ्थ में राजस्थान। Maharashtra 57 gold, 48 silver, 53 bronze and 158 total medal जीते हैं महाराष्ट्र ने।
सेकेंड में Tamil Nadu 38 gold, 21 silver, bronze thirty, thirty nine and total 98। तो याद रखेंगे सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं महाराष्ट्र एंड सेकेंड पोजीशन में है host state Tamil Nadu. Next question है, India has approved dash crore for SCAO project. तो स्काउ प्रोजेक्ट ये दुनिया का लार्जेस्ट रेडियो टेलीस्कोप प्रोजेक्ट है और इसके लिए इंडिया ने टोटल 1250 करोड़ की अप्रूवल दी है। तो स्काउ यानी कि स्क्वायर किलोमीटर एरे ऑब्जर्वेटरी ये दुनिया का लार्जेस्ट रेडियो टेलीस्कोप प्रोजेक्ट है और इसको बनाया जा रहा है ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ अफ्रीका में और इसका, अ, इंडिया जो है इसका फुल मेंबर बन चुका है और इसमें टोटल फंड करेंगे 1250 करोड़ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which tiger reserve became the India's first dark sky park. तो आंसर होगा option A Pench tiger reserve. तो पेंच टाइगर रिजर्व ये महाराष्ट्र प्लस मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, सतपुड़ा रेंज में, और ये बना है इंडिया का पहला dark sky park for protecting the night sky and preventing light pollution. Next question है, Prabha Atre was related to which of the following gharana. तो आंसर होगा ऑप्शन ए किराना घराना। तो प्रभा आत्रे ये किराना घरा-, घराना से बिलोंग करती थी और हाल ही में इनका निधन हो गया, इसलिए ये चर्चा में है। और ये इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट यानी कि सिंगर थे फ्रॉम किराना घराना। अवार्ड की बात करें तो ये पद्मश्री से सम्मानित किए गए थे 1990 में, पद्म भूषण से 2002 में एंड पद्म विभूषण से 2022 में। पद्म विभूषण ये सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है आफ्टर भारत रत्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world's tallest Ambedkar statue has been unveiled in which of the following state. तो आंसर होगा ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश स्टेट में दुनिया का टॉलेस्ट डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के स्टेचू का अनावरण किया गया है, ठीक है। और इस स्टेचू का नाम है statue of social justice. Location कहाँ पे है? तो विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में। इसकी टोटल हाइट है 206 फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Modi released dash crore first instalment of PM Janman scheme. तो पहला इंस्टॉलमेंट पीएम जनमन स्कीम का कितना रिलीज किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा? तो आंसर होगा ऑप्शन बी 540 करोड़। तो पीएम मोदी ने रिलीज कराए 540 crore first instalment of PM Janman scheme for Pakka homes. तो पक्का हाउस के लिए इसको, अ, रिलीज किया है 540 करोड़ अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। तो प्रधानमंत्री जनमन, अ, स्कीम की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान। इस स्कीम को लॉन्च किया गया था फिफ्टींथ नवंबर 2023 को और इसको लॉन्च किया गया था for the social, uh, socio economic welfare of particularly vulnerable tribal groups यानी कि पीवीटीजीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु लॉन्च्ड प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना? तो आंसर होगा option B, prime minister Narendra Modi ने इसको लॉन्च किया है प्रधानमंत्री सूर्योदय स्कीम को। तो पीएम सूर्योदय योजना यानी कि सनराइज स्कीम, इसको लॉन्च किया गया था पीएम मोदी के द्वारा और इसका एम है to install solar panels in 10 million household, यानी कि 1 करोड़ हाउस होल्ड्स में सोलर पैनल को इंस्टॉल करना। और ये आते हैं under ministry of new and renewable energy के। और इसके लिए आर ई सी लिमिटेड के द्वारा टोटल 1.2 लाख करोड़ फंड दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has inaugurated Ayodhya Ram temple on twenty second January 2024? तो आंसर होगा option D, prime minister Narendra Modi ने इनाग्रेट करा था अयोध्या राम टेम्पल को ऑन ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2024। तो थोड़ा सा फैक्ट जान लेते हैं अयोध्या राम टेम्पल के बारे में। तो उद्घाटन किया गया था पीएम मोदी के द्वारा ऑन ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2024 को। लोकेटेड है राम जन्मभूमि अयोध्या उत्तर प्रदेश में। कौन सी रिवर है यहाँ पे? तो सरयू रिवर। फाउंडेशन स्टोन रखा गया था फिफ्थ अगस्त 2020 को। आर्किटेक्ट है Sompura family, Chandrakant B Sompura and Ashish Sompura. Architect style है नगारा स्टाइल, ठीक है। कंस्ट्रक्शन कंपनी है एल एन टी। और रामलला जी के स्कल्प्टर हैं अरुण योगीराज, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। गवर्निंग बॉडी है श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र। इनके आ, मतलब हाइट है, मैक्सिमम हाइट है 49 मीटर्स, यानी कि 161 फीट, याद रखेंगे। टोटल कम्प्लेक्स एरिया है 70 एकर्स। और कितने आ, मंडप है, कितने मंडप बनाए गए यहाँ पे? तो 5 मंडप। इनके बारे में, अयोध्या राम टेम्पल के बारे में एक डिटेल वीडियो बनाया गया है, उनको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर Maharshi Valmiki international airport. Next question है, which city has been declared as the cleanest city in India in Swachh Survekshan 2023? तो आंसर होगा option C, both A and B, यानी कि इंदौर एंड सूरत। तो इंदौर ये मध्य प्रदेश में लोकेटेड है एंड सूरत गुजरात में। तो इन दोनों सिटीज़ को फर्स्ट रैंक दी गई है क्लीनेस्ट सिटी के मामले में। तो स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2023 ये दिया जाता है ministry of housing and urban affairs के द्वारा। इसमें क्लीनेस्ट सिटी, इसमें रैंक 1 में रखा गया है इंदौर एंड गुजरात सूरत को, ठीक है। इंदौर मध्य प्रदेश का एंड सूरत गुजरात का। रैंक 3 में रखा गया है नवी मुंबई को। अगर बात करें क्लीनेस्ट स्टेट की तो यह है Maharashtra and cleanest Ganga towns की तो यह है Varanasi and Prayagraj. Next question है, what is the population of snow leopards in India? तो प्रेजेंट टाइम कितने स्नो लेपर्ड्स हैं इंडिया में? तो आंसर होगा ऑप्शन डी 718।
तो snow leopards population assessment in India यानी कि S P A I report, ये रिपोर्ट रिलीज़ किया गया था बाय भूपेंद्र यादव, जो कि environment forest and climate change minister हैं। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया में टोटल लेपर्ड्स की, स्नो लेपर्ड्स की पॉपुलेशन है 718, ठीक है। सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन है स्नो लेपर्ड्स की लद्दाख में 477, ठीक है। उत्तराखंड सेकेंड में है 124 के साथ, हिमाचल प्रदेश में 51 स्नो लेपर्ड्स हैं, अरुणाचल प्रदेश में 36 एंड सिक्किम में 21 एंड जम्मू एंड कश्मीर में 9। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has won best state tableau award of Republic Day parade 2024? तो किस राज्य ने गणतंत्र दिवस परेड 2024 का सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ओडिशा। तो ओडिशा ने बेस्ट स्टेट टेबलू अवार्ड जीता है रिपब्लिक डे परेड 2024 में। तो best state tableau award of Republic Day parade 2024, इसमें फर्स्ट प्राइज जीता है ओडिशा, जिसकी थीम थी वुमेन एम्पावरमेंट इन विकसित भारत। और सेकंड पोजीशन में यानी कि सेकंड प्राइज जीता है Gujarat and Tamil Nadu. Other winners की बात करें तो बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट, ये आर्मी का सिख रेजिमेंट जीता है। मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट की कैटेगरी में जीता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने, ठीक है। अगर बात करें सी ए पी एफ की कैटेगरी में यानी कि सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के कैटेगरी में, तो Delhi police women marching contingent ये मतलब ये अवार्ड जीता है, यानी कि फर्स्ट प्राइज जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in corruption perception index 2023? तो आंसर होगा ऑप्शन सी 93। तो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 हाल ही में इसको रिलीज़ किया गया है by a non government organisation Transparency International. तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा, जिसकी हेडक्वार्टर है जर्मनी में, इसको रिलीज़ किया गया है, ठीक है। टॉप कंट्रीज़ की बात करें तो करप्शन इंडेक्स में टॉप किया है डेनमार्क, सेकंड में है फिनलैंड एंड थर्ड में न्यूजीलैंड, और इंडिया की रैंक है 93। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which film won best film award at Filmfare award 2024? Answer होगा ऑप्शन ए ट्वेल्थ फेल। तो ट्वेल्थ फेल अच्छी मूवी है, इसको देख सकते हैं आप। तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में।
तो Filmfare award 2024 winners की बात करें तो बेस्ट फिल्म जीता है twelfth fail, best director Vidhu Vinod Chopra twelfth fail के लिए, best actor male Ranbir Kapoor for Animal, best actor female Alia Bhatt for Rocky और रानी की प्रेम कहानी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country will host 2025 Asian winter games? Important question है, तो आंसर होगा ऑप्शन सी चाइना। तो चाइना के द्वारा 2025 का एशियन विंटर गेम्स को होस्ट किया जाएगा। तो अभी ये न्यूज़ में था इसलिए, इसलिए क्योंकि इसका मैस्कट और स्लोगन को अनाउंस किया गया है। तो मैस्कट है पीपी बिन बिन एंड नीनी, जो कि एक साइबेरियन टाइगर कब्स हैं, ये दोनों हैं, ठीक है, बिन बिन एंड नीनी। स्लोगन है dream of winter love among Asia. Next question है when is national youth day celebrated every year? तो हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी 12 जनवरी को, on the birth anniversary of Swami Vivekananda, ठीक है। 2024 में इसकी थीम है Viksit Bharat at the rate of 2047 युवा के लिए युवा के द्वारा, ठीक है। तो twenty seventh national youth festival ये नासिक महाराष्ट्र में हुआ था। स्वामी विवेकानंद ये इंडियन फिलोसोफर थे और इन्होंने parliament of the world religions 1893 में शिकागो में हिंदुज़म को प्रमोट किया था, इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government launched Ramlala Darshan scheme? तो आंसर होगा ऑप्शन डी छत्तीसगढ़। तो रिसेंटली छत्तीसगढ़ स्टेट ने रामलला दर्शन स्कीम को इंट्रोड्यूस किया है। Ramlala Darshan scheme launch by Chhattisgarh chief minister Vishnu Deo Sai. तो ये न्यूज मिनिस्टर बने हैं, चीफ मिनिस्टर कहाँ के? तो छत्तीसगढ़ स्टेट के, ठीक है, बीजेपी से हैं। और इनके द्वारा फ्री अयोध्या पिल पिलग्रिमेज यानी कि अयोध्या तीर्थ यात्रा फ्री में ऑफर करेंगे हर साल, मतलब जो बीस हज़ार तीर्थयात्री हैं इनको फ्री अयोध्या का भ्रमण कराया जाएगा under the Ramlala Darshan scheme, जिसको लॉन्च किया गया है छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर विष्णु देव साय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which city hosted Wings India 2024 event? Answer होगा ऑप्शन सी हैदराबाद। तो हैदराबाद के द्वारा इसको होस्ट किया गया है विंग्स इंडिया 2024 इवेंट, और ये एशिया का लार्जेस्ट इवेंट है ऑन सिविल एविएशन, ठीक है। और ये हुआ था बेगम बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद तेलंगाना में। इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है ministry of civil aviation and FICCI के द्वारा। इसकी थीम थी connecting India to the world in Amrit Kaal.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sea Dragon exercise 2024 has been conducted in which country? तो आंसर होगा ऑप्शन ए यूएसए। तो गुआम नाम का एक आइलैंड है यूएसए में, तो यहाँ पे इसको कंडक्ट किया गया है सी ड्रैगन एक्सरसाइज को। तो सी ड्रैगन एक्सरसाइज 2024 ये एक multilateral anti submarine warfare exercise है। कहाँ पे हुआ था? गुआम यूएस आइलैंड में, जो कि पैसिफिक ओशन में लोकेटेड है। कौन कौन से कंट्री पार्टिसिपेट किए थे? तो India, Japan, South Korea, Australia and USA. India की तरफ से पार्टिसिपेट किए थे P eight I aircraft. Next question है, which country's Changi airport won the title of world's best airport for 2023? तो चांगी एयरपोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है? तो आंसर होगा ऑप्शन ए सिंगापुर। तो सिंगापुर का चांगी एयरपोर्ट ये दुनिया का बेस्ट एयरपोर्ट बना है 2023 में, और ये अवार्ड दी जाती है स्काई ट्रैक्स के द्वारा। चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का ये दुनिया का बेस्ट एयरपोर्ट बना है। एंड सेकंड में है हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि कतर में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Ustad Rashid Khan passed away, he was associated with which gharana? तो हाल में उस्ताद राशिद खान का निधन हो गया है, ये किस घराना से बिलोंग करते थे? तो आंसर होगा ऑप्शन सी रामपुर सासवन घराना। तो उस्ताद राशिद खान ये इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन थे और ये रामपुर सासवन घराने से बिलोंग करते थे। अवार्ड की बात करें तो पद्म भूषण 2022 में एंड पद्मश्री 2006 में इनको मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gabriel Attal became youngest prime minister of which of the following country? और ये फर्स्ट गे प्राइम मिनिस्टर है कहाँ के? तो फ्रांस के। तो फ्रांस आपको यहाँ पे मिल जाएगा मैप पर, इसकी कैपिटल है पेरिस एंड यहाँ पे स्टेट ऑफ जिब्राल्टर जो कि स्पेन एंड मोरक्को के बीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first hygienic food street has been unveiled in which of the following city? तो आंसर होगा ऑप्शन बी उज्जैन। तो उज्जैन में इंडिया का पहला हाइजीनिक फूड स्ट्रीट का अनावरण किया गया है और इसका नाम है प्रसादम। ठीक है, क्या नाम है इसका? प्रसादम। ये इंडिया का पहला हाइजीनिक फूड स्ट्रीट है। इसको अनवील किया गया था by health minister Mansukh Mandaviya. Next question है, President Draupadi Murmu announced how many gallantry awards for the Indian arm forces? तो आंसर होगा ऑप्शन बी 80। तो टोटल 80 अवार्ड्स गैलेंट्री अवार्ड की अनाउंसमेंट की गई थी by president of India Draupadi Murmu. ठीक है, तो gallantry awards in war time, तो टोटल छः गैलेंट्री अवार्ड्स होते हैं। वार टाइम में तीन अवार्ड्स एंड पीस टाइम में तीन अवार्ड्स। तो gallantry awards in war time में परमवीर चक्र, परमवीर चक्र ये हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड है इंडिया का। सेकंड में है महावीर चक्र एंड थर्ड में है वीर चक्र। और पीस टाइम में तीन अवार्ड दी जाती है, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और 2023 में सिक्स लोगों को मिली है शौर्य चक्र सिक्सटीन अवार्ड्स, ठीक है। तो टोटल, टोटल एट्टी गैलेंट्री अवार्ड्स दी गई है, इनको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many personalities have been awarded with Padma award 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन बी 132। तो इस साल 2024 में टोटल 132 पद्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो पद्म अवार्ड्स के बारे में जान लेते हैं। तो ये अवार्ड्स तीन कैटेगरीज में दी जाती है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। ये सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है आफ्टर भारत रत्न, ये थर्ड है एंड ये फोर्थ, ठीक है। तो इसके अनाउंसमेंट की जाती है on the occasion of Republic Day every year, यानी कि ट्वेंटी सिक्स जनवरी को हर साल इसकी अनाउंसमेंट की की जाती है। Padma Vibhushan second highest civilian award है after Bharat Ratna, Padma Bhushan third and Padmashri fourth highest civilian award है। इसकी स्थापना 1954 में की गई थी और ये प्रेजेंट किया जाता है बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और ये आते हैं under ministry of home affairs के। और ये अवार्ड कन्फर्म, कन्फर्ड की जाती है on the recommendation of Padma awards committee which is constituted by prime minister. तो कौन-कौन से वेरियस फील्ड्स हैं जिसमें, जिनमें पद्म अवार्ड्स दी जाती है? तो आर्ट के क्षेत्र में social work, public affairs, science and engineering, trade and industry, medicine, literature and education, sports, civil service etc, ठीक है। तो पद्म अवार्ड्स 2024 की बात करें तो टोटल 132 अवार्ड्स दी गई है, जिसमें से पद्म विभूषण पाँच लोगों को, पद्म भूषण सत्रह एंड पद्मश्री 110, ठीक। तो इस साल 2024 में टोटल फाइव पद्म विभूषण अवार्ड दी गई है। किन किन को मिला है टोटल याद रखेंगे, ठीक है। तो पहला है विजयंतीमाला बली, आर्ट के क्षेत्र में, ये तमिलनाडु से हैं। दूसरा है कोनिडेला चिरंजीवी, आर्ट के क्षेत्र में आंध्र प्रदेश से हैं। Shri M Venkaiah Naidu public affairs के फील्ड में आंध्र प्रदेश से हैं। और तीसरा है, चौथा है श्री बिंदेश्वर पाठक, सोशल वर्क के लिए बिहार से हैं, याद रखेंगे, ठीक है। और पांचवा है पद्म सुब्रमण्यम, आर्ट के क्षेत्र में, और ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। पद्म भूषण टोटल सेवनटीन लोगों को दी गई है।
एंड इसके बाद टोटल 110 पर्सनालिटीज़ को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। कुछ इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। पार्वती बारुआ जो कि इंडिया के पहले फीमेल एलिफेंट महावत हैं। चामी मुर्मू ट्राइबल एनवायरमेंटलिस्ट हैं। उसके बाद ये सारे नाम हैं, इनको याद रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launch Yogyashree scheme? तो आंसर होगा ऑप्शन सी वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया है और इसका एम है to provide free training to S C S T students for competitive exam. Next question है, who has been awarded with the Major Dhyanchand Khel Ratna award 2023? तो आंसर होगा option C both A and B, यानी कि सात्विक साईराज, रैंकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी। तो इन दोनों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है, जो कि इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्ट अवार्ड है। तो द्रौपदी मुर्मू जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, इनके द्वारा प्रेजेंट किया गया है national sports award 2023 at the Rashtrapati Bhavan in New Delhi. तो इनमें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो कि हाईएस्ट स्पोर्ट अवार्ड है इंडिया के, तो ये दो खिलाड़ी को मिले हैं, सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी जो कि बैडमिंटन खेलते हैं एंड चिराग शेट्टी ये भी बैडमिंटन खेलते हैं। दूसरा है द्रोणाचार्य अवार्ड और ये कोचेस के लिए दे, दी जाती है। तो टोटल पाँच कोचेस हैं जिनको 2024 का द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है। गणेश प्रभाकरन, उसके बाद है Mahavir Saini, Lalit Kumar, R B Ramesh and Shivendra Singh, ठीक है। उसके बाद है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2023, इनके विनर रहे हैं गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी। एंड उनके बाद है अर्जुन अवार्ड। तो अर्जुन अवार्ड टोटल 26 खिलाड़ी को मिले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी इनको याद रखेंगे, जैसे कि अदिति स्वामी आर्चरी से हैं, एम श्री शंकर एथलेटिक्स हैं, पारुल चौधरी एथलेटिक्स हैं। उसके बाद है मोहम्मद शमी क्रिकेटर। उसके बाद दिव्य कीर्ति सिंह, ये इक्वेस्ट्रियन खेल यानी कि जो घुड़सवार होते हैं इस खेल से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे है अंतिम पंघाल रेसलिंग से एंड शीतल देवी पारा आर्चरी। तो ये जो हाईलाइटेड हैं इनको याद रखेंगे, जिनको अर्जुन अवार्ड्स 2024 से सम्मानित किया गया है। तो 2024 में टोटल 26 स्पोर्ट्स अवार्ड दी गई है, अर्जुन अवार्ड दी गई है 26 खिलाड़ी को।
Next है who became first Indian women honoured with Arjun award for equestrian sports, यानी कि घुड़सवार के लिए। तो अभी देखें, ये है option A Divyakirti Singh. Next question है which film won the best picture drama award at the Golden Globes 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन सी ओपनहाइमर। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 ये एट्टी फर्स्ट एडिशन था। विनर की बात करें तो बेस्ट एक्टर अवार्ड जीता है म्यूजिक और कॉमेडी कैटेगरी में Paul Giamatti. Best film musical और कॉमेडी कैटेगरी में poor thing, best actor drama में सिलियन मर्फी ओपनहाइमर के लिए and best director Christopher Nolan Oppenheimer के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as CEO of Indian Olympics Association? तो आंसर होगा ऑप्शन बी रघुराम अय्यर। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन इसका फॉर्मेशन हुआ था 1927 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में एंड प्रेजेंट टाइम प्रेसिडेंट है पीटी उषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Maharshi Valmiki International Airport is located in which city? तो आंसर होगा ऑप्शन ए अयोध्या। तो पहले इनको अयोध्या एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता था और इसका नाम बदलकर अभी रखा है Maharshi Valmiki International Airport. Next question है which state government launched Matru Vandana Yojana 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन सी छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। तो महतरी वंदना योजना 2024 इसको लॉन्च किया गया था छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा और इसका एम है to offer 1000 per month economic assistant to women. तो हर महीने एक हज़ार रुपया दी जाएगी वुमेन को और इसको लॉन्च किया गया था छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर विष्णु देव साय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which ministry launched Prerna programme? तो प्रेरणा प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, यानी कि शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। तो प्रेरणा ये एक एक्सपेरिमेंटल लर्निंग प्रोग्राम है जिसका एम है to empower students with leadership qualities. इसको लॉन्च किया गया था एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा and present time education minister है धर्मेंद्र प्रधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has launched Prithvi Vigyan scheme? तो आंसर होगा option A PM Narendra Modi.
तो पृथ्वी विज्ञान पृथ्वी विज्ञान स्कीम, ठीक है, ये इनिशिएटिव है ministry of earth and science का। इसके लिए टोटल बजट दी गई है four thousand seven hundred and ninety seven crore. Time period two thousand twenty one से 2026 तक चलेंगे और इसका एम है to enhance earth system science and to provide crucial service for environmental and economic wellbeing. अगर बात करें पृथ्वी विज्ञान स्कीम की तो इसके पांच सब स्कीम्स हैं, अक्रूस, O smart, PASSER, SAGE and reach out, ठीक है। अक्रूस यानी कि atmosphere and climate research modelling observing system and service, O smart ocean service modelling application resource and technology, PASSER यानी कि polar science and cryosphere research, SAGE seismology and geo sciences. Next question है who has been appointed as MD of N A R C L? तो आंसर होगा option A P Santosh. N A R C L यानी कि national asset reconstruction company limited और इसकी स्थापना की गई थी for the resolution of N P S यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स और इसको 2021 में शामिल किया गया था as a bad bank under company act और ये स्ट्रेस एसेट को कमर्शियल बैंक से एक्वायर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as executive chairman of NALSA? तो आंसर होगा ऑप्शन डी संजीव खन्ना। नालसा यानी कि national legal service authority of India, इसकी स्थापना की गई थी नाइन्थ नवंबर 1995 को under the legal service authorities act of 1987 और इसका पर्पस है to provide free legal service to weaker section. तो नालसा के चेयरमैन बने हैं संजीव खन्ना, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the first UT to implement PM Vishwakarma Yojana? तो आंसर होगा option C Jammu and Kashmir. तो Jammu and Kashmir became the first UT to implement PM Vishwakarma scheme. तो पीएम विश्वकर्मा स्कीम इसको लॉन्च किया गया था पीएम मोदी के द्वारा और इसका एम है to provide financial support and skill to traditional artisan and craftsman. तो जो भी क्राफ्ट्समैन या फिर ट्रेडिशनल आर्टिसन है उनको फाइनेंशियल सपोर्ट करना, उनको स्किल प्रोवाइड करना इस स्कीम का एम है। तो इसमें फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाएगी up to ten lakh, ten thousand to ten lakh. Next question है India's first all girl Sainik school has been inaugurated in which of the following state? तो आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। तो भारत का पहला ऑल गर्ल सैनिक स्कूल ये बनाया गया है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के मथुरा में, ठीक है। तो इस स्कूल का नाम है संविध गुरुकुलम गर्ल सैनिक स्कूल। कहाँ पे लोकेटेड है? तो वृंदावन, मथुरा, उत्तर प्रदेश में। इसका उद्घाटन किया गया था डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा।
Next question है which space agency launched XPoSat यानी कि एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट? तो आंसर होगा ऑप्शन ए इसरो। तो एक्सपोसेट यानी कि एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट ये इंडिया का पहला एंड दुनिया का दूसरा पोलारीमीटर मिशन है और इसको बनाया गया ISRO and Raman research institute के द्वारा। इसमें इसको लॉन्च करने के लिए रॉकेट का इस्तेमाल किया गया था P S L V C fifty eight का। और ये जो एक्सपोसेट सैटेलाइट है ये स्टडी करेंगे various dynamics of the bright astronomical X-ray sources in the extreme condition, ठीक है। तो दुनिया का पहला पोलारीमीटर मिशन जिसको लॉन्च किया था नासा ने और इसका नाम रखा था इमेजिंग एक्सरे पोलारीमेट्री एक्सप्लोरर यानी कि I X P E. Next question है what is the name of India's first generative A I platform? तो आंसर होगा ऑप्शन बी भारत जीपीटी। तो भारत जीपीटी ये इंडिया का पहला जनरेटिव एआई प्लेटफॉर्म है। इंडिया का पहला लार्ज लैंग्वेज मॉडल यानी कि जनरेटिव एआई, इसका नाम है भारत जीपीटी, जिसको लॉन्च करा है कोर ओवर एआई ने और इसका एम है to transform AI languages AI dialogues in total 22 Indian languages. तो जितने भी ट्वेंटी टू इंडियन लैंग्वेजेस हैं तो एआई डायलॉग्स को इंडियन लैंग्वेज में यानी कि 22 इंडियन लैंग्वेज में कन्वर्ट कन्वर्ट करना इसका एम है, ठीक है। तो पहला भारत का पहला लार्ज लैंग्वेज मॉडल यानी कि जनरेटिव एआई का नाम है भारत जीपीटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is national voters day celebrated every year? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को। और इस साल 2024 में इसकी थीम थी nothing like voting I vote for sure. तो इलेक्शन कमीशन इसकी स्थापना की गई थी ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 में और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आर्टिकल 324 में इसका जिक्र है, ठीक है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें तीन इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, एक chief election commission and two other election commission होते हैं, इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है। इसकी अपॉइंटमेंट की जाती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। इनका टेन्योर होता है सिक्स इयर्स का, यानी कि ये सिक्सटी फाइव ईयर्स के एज तक अपने पद पर रह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the chief guest of Republic Day 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन ए इमैनुएल मैक्रोन, जो कि फ्रांस के प्रेसिडेंट है।
तो सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे इसके चीफ गेस्ट थे इमैनुअल मैक्रोन, फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं। रिपब्लिक डे हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि 26 जनवरी 1950 को कॉन्स्टिट्यूशन को इफेक्ट में लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who lead the all women tri services in Republic Day parade 2024? तो गणतंत्र दिवस परेड 2024 में सभी महिला त्रि सेवाएं, सेवाओं का नेतृत्व किसने किया था? तो आंसर होगा ऑप्शन ए कैप्टन संध्या। तो फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री यानी कि भारत के रिपब्लिक डे के हिस्ट्री में पहली बार all women tri services participate किए थे और इनको लीड करी थी कैप्टन संध्या ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of Republic Day in India for year 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन बी विकसित भारत एंड भारत लोकतंत्र की मातृका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won ICC men's ODI cricketer of the year award 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन ए विराट कोहली। तो आईसीसी अवार्ड 2023, तो ICC men's ODI cricketer of the year award 2024 का अवार्ड जीता है विराट कोहली ने। वहीं पे ICC men's cricketer of the year award जीता है पैट कमिंस जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। And ICC men's test cricketer of the year award का अवार्ड जीता है उस्मान ख्वाजा, ये भी ऑस्ट्रेलिया से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who launched operation Sarvashakti recently? तो आंसर होगा ऑप्शन सी इंडियन आर्मी। तो इंडियन आर्मी के द्वारा ऑपरेशन सर्वशक्ति को लॉन्च किया गया था रिसेंटली और इसका एम है टू एलिमिनेट टेररिस्ट और इसको लॉन्च किया गया था इस ऑपरेशन को पीर पंजाल रेंजेस में जम्मू कश्मीर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched operation Amrit? तो आंसर होगा ऑप्शन सी केरला। तो केरला के द्वारा ऑपरेशन अमृत को लॉन्च किया गया था। तो ऑपरेशन अमृत, अमृत का फुल फॉर्म है anti microbial resistant intervention for total health और इसका एम है to combat A M R यानी कि anti microbial resistant. A M, A M R क्या होता है? जब भी बैक्टीरिया या वायरसेस या फिर फंगी ये रेसिस्टेंट डेवलप कर लेता है अगेंस्ट एंटीबायोटिक्स, जिसके कारण जो भी इन्फेक्शन है उनको ट्रीट करना डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched Yuva Nidhi scheme? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी कर्नाटका। तो कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा युवा निधि स्कीम को लॉन्च किया गया है और इस, इस स्कीम का एम है to provide unemployment assistant to graduates and diploma holders. तो जो भी बेरोजगार ग्रेजुएट्स एंड डिप्लोमा होल्डर्स हैं उनको अनएम्प्लॉयमेंट असिस्टेंट प्रोवाइड की जाएगी under the Yuva Nidhi by Karnataka government. ठीक है, तो Yuva Nidhi scheme for jobless youth इसको लॉन्च करा है कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर सिद्धारमैया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is Indian army day celebrated every year? तो आंसर होगा ऑप्शन बी 15 जनवरी को। तो इस बार इसकी थीम थी in service of the nation, Indian army. ठीक है, इसकी स्थापना की गई थी फर्स्ट अप्रैल 1895 को अंडर ब्रिटिश रूल। क्यों 15 जनवरी को मनाते हैं हर साल इंडियन आर्मी डे? क्योंकि 15 जनवरी 1949 को lieutenant general K M Cariappa was the first Indian who became the head of Indian forces. ठीक है, अगर बात करें इंडियन एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है एंड वहीं पे इंडियन नेवी डे ये 4 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched Labha scheme? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ओडिशा। तो recently Odisha government launched Labha scheme. तो लाभा का फुल फॉर्म है लघु बन्या जत्य द्रव्य कराया। ठीक है, ये 100% स्टेट फंडेड एमएसपी स्कीम है। एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस स्कीम है for the minor forest produce. ठीक है, और ये जो स्कीम है इसके ज़रिए ट्राइबल प्राइमरी कलेक्टर्स को एम्पावर किया जाएगा। तो जो भी कलेक्टर्स हैं जंगल में, है ना, ट्राइबल एरियाज में रहते हैं, तो उनके लिए ये एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस प्रोवाइड की जाएगी अंडर लाभा स्कीम, जिसको लॉन्च करा है ओडिशा गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was world leprosy day celebrated in 2024? तो इस साल कब मनाया गया है? तो 28 जनवरी को मनाया गया है वर्ल्ड लेप्रोसी डे। तो वर्ल्ड लेप्रोसी डे ये लास्ट संडे ऑफ जनवरी को मनाया जाता है और इस साल ये पड़ा है 28 जनवरी को। इसकी थीम है 2024 में बीट लेप्रोसी। लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग, ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है और ये माइको, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे के द्वारा होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which space agency will launch INSAT three D S satellite? तो आंसर होगा ऑप्शन सी इसरो। तो इसरो के इसरो के द्वारा INSAT three D S satellite को लॉन्च किया जाएगा। INSAT three D S satellite ये एक मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट है to improve the weather forecasting and disaster management. इसके लिए रॉकेट यूज़ किया गया है G S L V mark two F fourteen, ठीक है। और इसको लॉन्च किया जाएगा सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है who became the deputy chief of naval staff? तो आंसर होगा ऑप्शन डी दिनेश के त्रिपाठी। तो Dinesh K Tripathi became the new deputy chief of naval staff. तो रिसेंटली जितने भी अपॉइंटमेंट हुए हैं डिफेंस के उनको देख लेते हैं। तो twenty ninth chief of Indian army ये बने हैं Manoj Pande. Vice chief of Indian army बने हैं M B Sachindra Kumar. Chief of naval staff बने हैं R Hari Kumar. Chief of air staff बने हैं Vivek Ram Chaudhari and deputy chief of air staff बने हैं अमरप्रीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है who won best FIFA men's player award 2024? यानी कि फुटबॉल के फील्ड में यह अवार्ड दी जाती है, फीफा मेंस प्लेयर अवार्ड 2024 जीता है ऑप्शन ए लियोनेल मेसी। तो FIFA best player award 2024 men's के कैटेगरी में जीता है लियोनेल मेसी, जो कि अर्जेंटीना के फुटबॉलर हैं। वुमेंस के कैटेगरी में एतना बोनमती स्पेन से। Men's coach of the year award जीता है पेप गार्डियोलो, ठीक है, डियोला गार्डियोला। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently cyclone Alvaro hits which of the following country? तो हाल ही में साइक्लोन अल्वारो किस कंट्री को हिट किया था? तो आंसर होगा ऑप्शन सी मेडागास्कर। तो ये इंडियन ओशन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेडागास्कर कंट्री है, यहीं पे साइक्लोन अल्वारो हिट किया था रिसेंटली। तो साइक्लोन अल्वारो ये एक ट्रॉपिकल साइक्लोन है और ये फर्स्ट साइक्लोन है 2024 का और इसका नाम दिया गया था मडागास्कर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who became the secretary general of BIMSTEC? तो बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए इंदिरा मणि पांडे। तो बिम्स्टेक यानी कि Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Total seven members हैं इनके। इंडिया है, थाईलैंड है, Myanmar, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka and Bhutan. Headquarter है इसकी बांग्लादेश के ढाका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the best city to live in India for women? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी चेन्नई। तो चेन्नई वुमेन के लिए बेस्ट सिटी है रहने के लिए, ठीक है।
तो अवतार ग्रुप के top cities for women in India 2023 को रिलीज़ किया गया है। इसमें वन मिलियन प्लस पॉपुलेशन के सिटी सिटी के कैटेगरी में टॉप किया है चेन्नई और one million less than one million के कैटेगरी में टॉप किया है तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently which country declared snow leopard as national symbol? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए किर्गिस्तान। तो किर्गिस्तान आपको यहाँ पे मिल जाएगा, इसकी कैपिटल है बिश्केक। पड़ोसी देश है कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और यहाँ पे चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है which states Mauban honey got GI tag recently? तो आंसर होगा ऑप्शन ए वेस्ट बंगाल। तो रिसेंटली जीआई टैग मिला है वेस्ट बंगाल के सुंदरबन हनी मौबन को, उसके बाद ब्लैक नूनिया राइस को, जिसको प्रिंस ऑफ राइस कहा जाता है, एंड तंगैल गोरोड एंड कदियाल साड़ीज़ को। तो इन तीन प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है वेस्ट बंगाल के। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country launched Einstein probe space mission? तो आइंस्टीन प्रोब स्पेस मिशन को रिसेंटली चाइना ने लॉन्च किया है। तो आइंस्टीन प्रोब ये एक x ray space telescope mission है to explore the mysteries of universe, ठीक है, इसको लॉन्च करा है चाइना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been presented with Indian of the year award for 2023? तो आंसर होगा ऑप्शन ए इसरो। तो इसरो के टीम को recently Indian of the year award 2023 से सम्मानित किया गया है और ये अवार्ड प्रेजेंट किया गया था बाय जितेंद्र सिंह, जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के। किस कैटेगरी में दिया, दिया गया है? तो आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट के कैटेगरी में Indian of the year award for 2023 ये दिया गया है टीम इसरो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state won maximum medal at the beaches the beach games 2024? और ये पहली बार द बीच गेम्स 2024 ये हुआ था दीव में, ठीक है, दमन एंड दीव में, और इसमें सबसे ज़्यादा मेडल जीता है मध्य प्रदेश ने। तो बीच गेम्स 2024 ये इंडिया का पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स था और ये हुआ था घोघला बीच दीव में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है India France and which country conducted desert night exercise? तो आंसर होगा ऑप्शन सी यूएई। तो इंडिया, फ्रांस एंड यूएई, तो इन तीनों कंट्रीज़ ने रिसेंटली डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है।
Next question है, Atpadi conservation reserve recently seen in the news is a new conservation reserve of which of the following state. तो आंसर होगा ऑप्शन डी मध्य महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र का ये नया कंजर्वेशन रिजर्व बना है जिसका नाम है अटपडी कंजर्वेशन रिजर्व और ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो सांगली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में। और इस कंजर्वेशन रिजर्व में semi evergreen moist and dry deciduous forest पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, exercise Sahyog Kaijin has been conducted by India in which country? तो आंसर होगा ऑप्शन ए जापान। तो जापान एंड इंडिया के द्वारा सहयोग काइजिन एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है और ये कहाँ पे किया गया था? तो चेन्नई कोस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Tenzing Norgay adventure award? तो हाल ही में तेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है ऑप्शन बी सविता कांसवल को और ये अवार्ड प्रेजेंट किया गया था by president Draupadi Murmu. Next question है, which country to host forty six session of UNESCO world heritage committee? तो फोर्टी सिक्स सेशन को पहली बार होस्ट करने वाले हैं इंडिया। तो यूनेस्को यानी कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी में टोटल 21 मेंबर्स हैं एंड फोर्टी सिक्स सेशन को होस्ट करने वाले हैं हमारा इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who introduced Urgam sorry Ugram assault rifle for Indian army? तो उग्रम नाम का असोल्ट राइफल को किसने लॉन्च किया है, किसने इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस किया है? तो आंसर होगा ऑप्शन ए डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation ने। तो उग्रम ये seven point six two into fifty one M M assault rifle है जिसकी रेंज है five hundred metre. Next question है, दृष्टि टेन यू ए वी यानी कि unmanned aerial vehicles has been manufactured by. तो दृष्टि टेन ये किसके द्वारा बनाया गया है? जो कि एक अनमेंड एरियल व्हीकल्स हैं, ड्रोन है, ठीक है। इसको बनाया है अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस ने, हैदराबाद में इसको बनाया गया था, ठीक है। तो दृष्टि टेन ये एक Indian medium altitude long endurance यानी कि यू ए वी, ठीक है, या अनमेंड एरियल व्हीकल्स हैं जिसको मैन्युफैक्चर करा है अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hanumangarhi laddu of which of the following city got G I tag recently? तो आंसर होगा ऑप्शन बी अयोध्या। तो अयोध्या उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के हनुमानगढ़ी लड्डू को जीआई टैग मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the new secretary of railway board? तो रेलवे बोर्ड के नए सेक्रेटरी कौन बने हैं? तो आंसर होगा ऑप्शन बी अरुण नायर, अरुणा नायर, ठीक है।
तो Aruna Nair became the new secretary of railway board and Jaya Verma Sharma Sinha ये फर्स्ट फीमेल चेयरमैन बने हैं रेलवे रेलवे बोर्ड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as executive director of Asian Development Bank. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने हैं? तो आंसर होगा ऑप्शन ए विकास शील। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक इसकी हेडक्वार्टर है फिलीपींस में और मेंबर है इसका इंडिया, ठीक है, मतलब इंडिया भी इनका मेंबर है एशियन डेवलपमेंट बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हु लॉन्च्ड पंचायत से पार्लियामेंट तक प्रोग्राम। तो आंसर होगा ऑप्शन बी ओम बिरला। तो लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला के द्वारा पंचायत से पार्लियामेंट तक प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था और इसको लॉन्च किया गया था for women representative of Panchayati Raj institution at the Samvidhan Sadan, यानी कि संसद भवन। जो हमारा ओल्ड संसद भवन है उनका नाम रखा गया है संविधान सदन और इसको लॉन्च करा था इस प्रोग्राम को लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है which states Wancho wooden craft got GI tag recently. तो आंसर होगा option B West Bengal, sorry Arunachal Pradesh, option D सही होगा। तो recently three products of Arunachal Pradesh को जीआई टैग मिला है। आदि केकिर जो कि एक जिंजर है, दूसरा है हैंडमेड तिब्बतन कारपेट्स एंड तीसरा है वांचो क्राफ्ट। नेक्स्ट है recently a new plant species named Polygonum Chaturbhujanam has been discovered from which of the following tiger reserve. तो आंसर होगा option A Pench tiger reserve. तो इस न्यू स्पीसीज ऑफ प्लांट को डिस्कवर करा गया था पेंच टाइगर रिजर्व में, जहाँ जो लोकेटेड है महाराष्ट्र में, ठीक है, और ये महाराष्ट्र के साथ साथ मध्य प्रदेश में भी लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been conferred with the Nritya Nritya Kalanidhi award. तो हाल ही में नृत्य कलानिधि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी वसुंता लक्ष्मी नर, नरसिम्हाचारी, ठीक है। तो नृत्य कलानिधि अवार्ड ये दिया जाता है मद्रास म्यूजिक एकेडमी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state granted S T यानी कि scheduled tribe status to Hatti community. तो हाल ही में हट्टी कम्युनिटी को शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा किसे आ, किस स्टेट के द्वारा दिया गया है? तो आंसर होगा ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश के द्वारा।
तो हट्टी कम्युनिटीज़ ये क्लोज नीट कम्युनिटी है जो कि that got their name from their tradition of selling home ground vegetables, crops and meat. तो वो अपने ट्रेडिशन तरीके से जो होम ग्राउंड वेजिटेबल्स या क्रॉप्स बेचते हैं उनके अकॉर्डिंग उनका नाम पड़ता है। और ये हट्टीस कम्युनिटीज़ को रिसेंटली एसटी यानी कि शेड्यूल ट्राइब का दर्जा दिया गया है by Himachal Pradesh. Next question है, which state government launch Sadak Suraksha force यानी कि S S F first time in India? तो आंसर होगा ऑप्शन बी पंजाब। तो पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है और ये पहली बार है इंडिया में और इसको लॉन्च करा है भगवंत मान ने, जो कि पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the world's top selling automaker in 2023? तो सबसे ज़्यादा टॉप सेलिंग ऑटोमेकर कौन थे 2023 में? तो आंसर होगा option A Toyota Motors. Next question है, who authored a book title एक समंदर मेरे अंदर? तो आंसर होगा option A Sanjeev Joshi. Next question है, India's largest green hydrogen pilot project has been inaugurated in which of the following state? और इसका उद्घाटन किया गया ऑप्शन ए उत्तराखंड में, जो कि इंडिया का largest green hydrogen pilot project है। कहाँ पे ये लोकेटेड है? तो ऋषिकेश उत्तराखंड में। और ये 50 केजी ऑफ ग्रीन हाइड्रोजन को डेली प्रोड्यूस कर सकता है। इसका उद्घाटन करा गया है T H D C India limited के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who discovered India's first oral contraceptive pill जिसका नाम है सहेली? तो सहेली नाम का पिल को किसने डेवलप करा था, डिस्कवर करा था? तो आंसर होगा option D doctor Nitya Anand. तो अब ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली डॉक्टर नित्या आनंद का निधन हो गया है। तो सहेली ये इंडिया का पहला ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल थे, यानी कि birth control, birth control pill थे, जिनका नाम था सहेली, और इसको डिस्कवर करा था डॉक्टर नित्या आनंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state celebrated fourth edition of annual orange festival? तो आंसर होगा ऑप्शन ए नागालैंड। तो नागालैंड के द्वारा रिसेंटली ऑरेंज फेस्टिवल को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, military exercise Sada Tanseeq will be conducted by India in which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी सऊदी अरबिया। तो सादा तनसीक ये सऊदी अरबिया एंड इंडिया के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु लॉन्च्ड हमारा संविधान हमारा सम्मान कैंपेन? तो आंसर होगा ऑप्शन ए जगदीप धनखड़, जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं।
और इसका एम है टू सेंसिटाइज यानी कि संवेदनशील बनाना जो हमारे सिटीजन्स हैं उनको, ठीक है, about the constitution, legal rights and duties. तो जो भी कॉन्स्टिट्यूशन है, लीगल राइट्स है या फिर ड्यूटीज़ है, उनके प्रति सेंसिटाइज करना हमारे सिटीजन्स को, ठीक है। और इसको लॉन्च करा है वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Navy to establish second VLF यानी कि very low frequency communication station in which state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए तेलंगाना। और इसकी लोकेशन है, अ, विकाराबाद डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना में। और ये जो स्टेशन है ये हेल्प करेंगे to maintain effective communication with ship and submarines. तो जो भी इस इलाके में, अ, जो भी शिप एंड सबमरीन्स हैं, ठीक है, उनको मतलब इफेक्टिव तरीके से इफेक्टिव कम्युनिकेशन, अ, मेंटेन करने के लिए हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state became the second state after Bihar to start caste census? तो कास्ट सेंसस को स्टार्ट करने वाला सेकेंड स्टेट कौन बना है आफ्टर बिहार? तो आंसर होगा option C Andhra Pradesh. Next question है, joint training exercise cyclone 2 has been conducted by India and which country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी इजिप्ट। तो साइक्लोन 2 यानी कि ये सेकेंड एडिशन था इंडिया एंड इजिप्ट के बीच, ठीक है, और ये इजिप्ट में कंडक्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who developed India's first self made aircraft seat? तो आंसर होगा ऑप्शन, अ, सी टाइम टूथ। तो टाइम टूथ कंपनी ये एक बेंगलुरु बेस्ड इंजीनियरिंग कंपनी है, इसके द्वारा इंडिया का पहला सेल्फ मेड एयरक्राफ्ट सीट को डेवलप किया गया है और इसको अनवील किया गया था विंग्स इंडिया 2024 इवेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mohammad bin Abdullah Masjid is being built in which of the following state? तो आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। तो ये अयोध्या में बन रहा है। सुप्रीम कोर्ट क-, अ, सुप्रीम कोर्ट ने डेजिग्नेट करा था site following the verdict related to Ayodhya dispute case. इसके लिए, अ, इस मस्जिद के लिए 5 एकड़ ज़मीन प्रोवाइड की गई थी, ठीक है। और ये कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो अयोध्या उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kutchi Kharek from which of the following state got GI tag? तो कच्ची खारेक को किस स्टेट का जीआई टैग मिला है?
इसका आंसर होगा ऑप्शन ए गुजरात का, ठीक है। तो कच्ची खाड़े की ये इंडिजिनस डेट वैरायटी है from Kutch region. Next question है, exercise Khanjar 2024 has been conducted between India and which of the following country. तो एक्सरसाइज खंजर ये इंडिया एंड किर्गिस्तान के बीच कंडक्ट किया गया है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और इस साल ये कंडक्ट किया गया था बकलो हिमाचल प्रदेश में। किर्गिस्तान यहाँ पे है मैप में, इसकी कैपिटल है बिश्केक एंड करेंसी है सोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country became fifth country in the world to land on the moon successfully. तो मून में सक्सेसफुली लैंड करने वाले पांचवा कंट्री कौन बना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जापान। तो इसको लॉन्च किया गया था जाक्सा के द्वारा, जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी के द्वारा, और इस मिशन का नाम था smart lander for investigating moon यानी कि स्लिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who launched Assam's brave heart Lachit Barphukan book. तो आंसर होगा ऑप्शन ए अमित शाह। तो अमित शाह के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Parakram Diwas, Diwas is celebrated on the birth anniversary of which of the following freedom fighter. तो आंसर होगा ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस। तो पराक्रम दिवस नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन पर आ, मनाया जाता है। तो फर्स्ट पराक्रम दिवस ये ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2021 को मनाया गया था। 2024 में सुभाष चंद्र बोस जी के वन ट्वेंटी सेवन्थ बर्थ एनिवर्सरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government launched my school my pride campaign. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। तो my school my pride initiative for education upliftment, ठीक है, इसको लॉन्च किया गया एज अ पार्ट ऑफ अपना विद्यालय प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government launched मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए असम। तो असम के द्वारा मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान को लॉन्च किया गया है और इसका एम है to empower rural women in entrepreneurs and provide financial assistant. तो जो भी ग्रामीण क्षेत्र में एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड की जाएगी अंडर मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the director general of the Sashastra Seema Bal यानी कि एस एस बी। तो आंसर होगा option B Daljit Singh Chaudhary.
तो एसएसबी का फॉर्मेशन हुआ था 1963 में, जिसकी हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pakke Paga Hornbill Festival has been celebrated in which of the following state? तो आंसर होगा ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। इसको सेलिब्रेट किया गया है by Nyishi tribe for hornbill, जो कि एक बर्ड है, ठीक है, उनके कंजर्वेशन के लिए ये सेलिब्रेट किया जाता है बाय नीशी ट्राइब, ठीक है। और ये सेलिब्रेट किया गया है पक्के टाइगर रिजर्व में, जो कि अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the number one chess champion in India? तो आंसर, आंसर है ऑप्शन सी प्रज्ञानंदा, ठीक है। हाल ही में इन, हाल ही में इन्होंने जो हमारे विश्वनाथन आनंद जी हैं उनको, उनको पीछे छोड़ के नंबर वन बन गया है चेस के मामले में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first centre for the fourth industrial revolution यानी कि C four I R established in which of the following city? तो आंसर होगा ऑप्शन सी हैदराबाद। तो दुनिया का पहला health tech and life science focused centre for the fourth industrial revolution, ठीक है, इसकी स्थापना की गई है तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा एंड वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, कहाँ पे? तो हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of a book titled an uncommon love? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी चित्रा बनर्जी दिवाकरूनी, ठीक है। इस बुक का पूरा नाम है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. लेखक है चित्रा बनर्जी दिवाकरूनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India conducted exercise Ayutthaya with which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी थाईलैंड। तो अयुथया ये मिलता जुलता है हमारे अयोध्या सिटी से, ठीक है, और दोनों शहर का जो कल्चर है ये लगभग सेम है इन, और इसी के नाम से अयुथया एक्सरसाइज कंडक्ट किया गया है बिटवीन इंडिया एंड थाईलैंड। तो अयोध्या ये सिटी है कहाँ का? तो थाईलैंड का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is national startup day celebrated every year? तो आंसर होगा ऑप्शन बी सिक्सटीन जनवरी को। तो सिक्सटीन जनवरी 2016 को स्टार्टअप इंडिया को लॉन्च किया गया था और नेशनल स्टार्टअप डे ये 2022 से मनाया जा रहा है और इसकी अनाउंसमेंट करी थी पीएम मोदी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which university initiated first human trials for deadly Nipah virus vaccine? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी।
तो first human trials for deadly Nipah virus vaccine ये कंडक्ट किया गया था बाय ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और इस वैक्सीन का नाम है C H A D O X one Nipah B vaccine और ये इनिशिएटेड किया गया था by Oxford University researchers. Next question है who is the author of a book titled Gandhi a life in three campaigns. तो आंसर होगा option C both A and B, यानी कि M J Akbar and Natwar Singh. Next question है international camel festival celebrated in which state. तो आंसर होगा ऑप्शन ए राजस्थान। तो राजस्थान के जो बीकानेर है यहाँ पे कैमल फेस्टिवल मनाया जाता है, international camel festival. Recently Ganga Sagar Mela 2024 held in which of the following state. तो आंसर होगा ऑप्शन ए वेस्ट बंगाल। तो गंगा सागर मेला ये लार्जेस्ट मेला है आफ्टर कुंभ मेला, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट फेयर है आफ्टर कुंभ मेला और ये हर साल सागर द्वीप में होता है वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who launched a book titled Modi energising a green future. तो इसको लॉन्च करा है ऑप्शन ए भूपेंद्र यादव ने और इस पुस्तक को एडिट किया गया था by R K Pachananda and Vivek Debroy. Next question है Tshering Tobgay re elected as prime minister of which of the following country. तो आंसर होगा ऑप्शन ए भूटान। तो सेरिंग टोबगे ये भूटान के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, यानी कि री इलेक्टेड री इलेक्ट किया गया है इनको। तो भूटान आपको यहाँ पे मिल जाएगा, है ना, इसकी कैपिटल है थिम्पू और करेंसी है नगलत्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as India's W T O ambassador. तो आंसर होगा option B Senthil Pandian. W T O यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेड एंड चटनी यानी कि लाल चींटी की चटनी को किस स्टेट में जीआई टैग मिला है? तो आंसर होगा ऑप्शन ए ओडिशा। तो रेड एंड चटनी इसको काई चटनी के नाम से भी जाना जाता है और ये रेड वीवर एंड से बना होता है, ठीक है, और ये मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ओडिशा में फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who assumed role of director general in defence ministry. तो इसका आंसर होगा option D Sameer Kumar Sinha. Next question है which bank introduced Samman RuPay credit card for government employees. तो इसका आंसर होगा option B Indus I N D bank, ठीक है।
Indus I N D bank की हेडक्वार्टर है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is Pravasi Bharatiya Divas celebrated every year? तो आंसर होगा ऑप्शन ए नाइन्थ जनवरी को, क्यों, क्योंकि नाइन्थ जनवरी को महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस आए थे, ठीक। तो प्रवासी भारतीय दिवस नाइन्थ जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि नाइनटीन, नाइन्थ जनवरी 1915 को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से, अ, इंडिया वापस आए थे और इस बार इसकी थीम थी contributing to Atmanirbhar Bharat. Next question है, who wrote a book the title Sanskriti के आयाम? तो इस पुस्तक के लेखक हैं ऑप्शन बी मनोरमा मिश्रा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who wrote the book title four stars of destiny? तो आंसर होगा option A M M Naravane. तो मनोज मुकुंद नरवणे जो कि फॉर्मर इंडियन आर्मी के चीफ रह चुके हैं, इनके द्वारा फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी पुस्तक को लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Kuvempu national award 2023? तो आंसर होगा ऑप्शन डी शीर्षेंदु मुखोपाध्याय, ठीक है। तो कुवेंपु अवार्ड ये लिटरेरी अवार्ड है, इसमें टोटल 5 लाख कैश प्राइज दी जाती है। Adidas to set up its first Asia GCC यानी कि global capacity centre outside China in which state? तो किस स्टेट में चाइना के बाहर, अ, एशिया का पहला जीसीसी यानी कि ग्लोबल कैपेसिटी सेंटर को खोला जाएगा? तो आंसर होगा ऑप्शन ए तमिलनाडु में, और तमिलनाडु के चेन्नई में इसको सेटअप किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launched toor dal purchase portal? तो आंसर होगा ऑप्शन बी अमित शाह। तो अमित शाह के द्वारा रिसेंटली तूर दाल परचेस पोर्टल को लॉन्च करा गया है। तूर दाल यानी कि अरहर का दाल है ना। तो इस पोर्टल के थ्रू जो फार्मर्स हैं वो अपने तूर दाल को एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस में नाफेड को बेच सकता है। नाफेड यानी कि national agricultural cooperative marketing federation of India, ठीक है। अमित शाह जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं एंड कोऑपरेशन मिनिस्टर भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tenth century Kadamba inscription written in Kannada and Sanskrit found in which of the following state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए गोवा। तो इसको रिसेंटली डिस्कवर किया गया है महादेव टेम्पल में, जो कि, अ, ककोड़ा गोवा में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the first state to map all accident prone sites? तो आंसर होगा option, uh, C Punjab. Next question है, which state has achieved the highest entry rate on the interoperable criminal justice system platform? तो आंसर होगा option A Uttar Pradesh.
Next question है, who has unveiled a book titled Ram Mandir Rashtra Mandir एक सजी विरासत, ठीक है। तो इस पुस्तक के लेखक है ऑप्शन बी आरिफ मोहम्मद। आरिफ मोहम्मद जो कि केरला के गवर्नर हैं, इसके द्वारा इस बुक को अनवील किया गया था और इस बुक के ऑथर हैं गीता सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the M S Swaminathan award? तो आंसर होगा option B B R Kamboj. और इनको ये अवार्ड उनके एक्सीलेंस इन एग्रोनॉमी के लिए दिया गया है, यानी कि कृषि विज्ञान के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company achieved India's first I S C C plus certification? तो आंसर होगा ऑप्शन बी रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज ये फर्स्ट इन इंडिया बन गया है to use chemical recycling for circular polymers और इनको दिया गया है international sustainability and carbon certification यानी कि I S C C plus certificate. Reliance Industries ने एक टेक्नोलॉजी डेवलप किया है जो प्लास्टिक वेस्ट को पायरोलिसिस ऑयल में कन्वर्ट कर सकता है और इसके लिए इसको I S C C plus certification मिला है और ये इंडिया में पहला कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is world Braille day annually observed? तो इसको ऑब्जर्व की जाती है ऑप्शन ए चार जनवरी को, ठीक है। और इसको सेलिब्रेट किया जाता है on the birth anniversary of Louis Braille who invented Braille system. Next question है, UP's first floating restaurant has been inaugurated in which city? तो आंसर होगा ऑप्शन ए प्रयागराज। और इसका इनाग्रेशन किया गया था बाय योगी आदित्यनाथ जो कि चीफ मिनिस्टर है उत्तर प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, military exercise desert cyclone 2024 has been conducted by India and which country? तो डेजर्ट साइक्लोन ये कंडक्ट किया गया था इंडिया एंड यूएई के बीच और ये कहाँ पे हुआ था? तो राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेलिक्स त्सेसीकेदी किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका आंसर होगा option B Democratic Republic of Congo. तो यहाँ पे ये कम कंट्री है जिसकी कैपिटल है किंशासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which city hosted twelfth Divya Kala Mela 2023? तो इसका आंसर होगा option A Surat. Next question है, which state set Guinness World Record in mass Surya Namaskar? तो किस राज्य ने सामूहिक सूर्य नमस्कार में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो आंसर होगा option A Gujarat.
Next question है, who won the Poverty athlete of year award 2023? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए विराट कोहली। और इन्होंने लियोनेल मेसी को डिफीट किया है, जो कि फुटबॉलर हैं अर्जेंटीना के। इसके बाद वन लाइनर क्वेश्चंस को देख लेते हैं। सबसे पहले अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखते हैं। तो अडानी पोर्ट्स के एमडी बने हैं करण अडानी एंड सीईओ बने हैं अश्विनी गुप्ता। नादिया काल्विनो ये न्यू प्रेसिडेंट बने हैं यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के, जिसकी हेडक्वार्टर है लग्जमबर्ग में। जी राम मोहन राव ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं सेबी के, यानी कि security and exchange board of India के। रश्मि शुक्ला ये महाराष्ट्र के पहले women director general of police बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुई रेडफर्न ये आईसीसी के पहले न्यूट्रल अंपायर बने हैं। नीतीश कुमार हाल ही में बिहार के नाइन्थ, नाइन्थ चीफ मिनिस्टर के रूप में सपोर्ट, मतलब शपथ ली है बीजेपी के सपोर्ट से। विजय कुमार सिन्हा जो कि बीजेपी से हैं एंड सम्राट चौधरी बीजेपी से हैं, इन दोनों को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया गया है बिहार का। शरद चौहान इनको रिसेंटली अपॉइंट किया गया as a Puducherry's new chief secretary. Next question है अवार्ड से रिलेटेड। तो Deepa Bhandare makes history as a first female to receive V S I यानी कि वसंत दादा शुगर इंस्टीट्यूट अवार्ड, ठीक है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024, ये दिया गया है 9 बॉयज़ एंड 10 गर्ल्स को। Best airport of the year at Wings India 2024 ये जीता है Kempegowda international airport and Indira Gandhi international airport ने। नेक्स्ट है L I C became the most valuable P S U यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, और ये सरपास करा है एस बी आई को, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को। अडानी ग्रुप ये इन्वेस्ट करने वाले हैं 50,000 crore to setup data centre in Maharashtra. Money to India specially for Canada mobile banking app इसको लॉन्च करा है आई सी आई सी आई बैंक ने। I am F यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अकॉर्डिंग इंडिया की G D P growth rate financial year 2024 में होगा 6.7%। उसके बाद डेज एंड थीम से रिलेटेड देखते हैं तो वर्ल्ड हिंदी डे हर साल टेंथ जनवरी को मनाया जाता है। International day of education twenty fourth January को इसकी थीम थी learning for lasting peace. National girl child day 2024 ये ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को मनाया गया। नेशनल टूरिज्म डे Tourism day twenty fifth January को इसकी थीम थी sustainable journey timeless memories. International day of clean energy twenty fourth January को मनाया। नेक्स्ट साइंस टेक स्पेस से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखते हैं। तो पेरीग्रीन वन यह अमेरिकन लूनर लैंडर मिशन है। माइक्रोसॉफ्ट का एआई जिसका नाम है ओडिसे, ये वन लाख इंडियन डेवलपर्स को अप स्किल करेंगे। क्रूट्रीम ये ओला का एआई स्टार्टअप है और ये भारत का पहला एआई यूनिकॉर्न बना है। यूनिकॉर्न मतलब जिसकी total brand value one billion dollar से ज़्यादा हो, ठीक है। द एन माएस्क, ठीक है, ये दुनिया का लार्जेस्ट मिथेनॉल पावर्ड वेसल है, जिस यहाँ आप देख सकते हैं फोटो में। Rohit Sharma became the first men's player to play 150 T twenties, तो 150 टी ट्वेंटीज़ खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं Rohit Sharma. ICC player of the month for December 2023 men's category में पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया के एंड वुमेंस के दीप्ति शर्मा इंडिया से, ठीक है। India open 2024 women's single title जीती है ताई जू यिंग चाइना से। नेक्स्ट है vibrant Gujarat global trade show, इसका उद्घाटन किया गया था पीएम मोदी के द्वारा गांधीनगर गुजरात में। फारसी को इंडिया का न्यू क्लासिकल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया है, इंक्लूड किया गया है by government of India under new education policy. Conversation with Aurangzeb a novel by Charu Nivedita, इसको ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में by Nandini Krishnan. Central government ने लॉन्च करा है Anuvadini app to offer study material in regional languages. Next है उत्तर प्रदेश ने रिसेंटली फार्मा पार्क को सेटअप करा है ललितपुर बुंदेलखंड में, ठीक है। And this is the question for you. तो क्वेश्चन है what is the rank of India in Henley passport index 2024। तो आपका ऑप्शन है 80, 85, 87 या फिर 90।